Hello everyone, welcome to my YouTube channel Exam Study Zone. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे sentences जिनको कि हम जानेंगे कि english में क्या बोलते हैं, जो कि हम डेली लाइफ में उन sentences का यूज़ करते हैं, जैसे कि मुझे कुछ काम है तो इसको हम english में क्या बोलेंगे, मुझे ये पसंद नहीं है तो इसको english में क्या बोलेंगे। तो इस तरीके के कुछ sentences मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाली हूँ और जानेंगे कि उन्हें english में क्या बोलते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, जिससे इसी तरीके की वीडियोस आगे मैं और भी आपके लिए लेकर आऊँगी। और इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप न्यू हैं हमारे चैनल पे तो मैं बता दूं कि कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस, मैथ्स से रिलेटेड वीडियोस और एमबीए से रिलेटेड वीडियोस भी मैंने अपलोड की हुई हैं अपने इस चैनल पे। तो आप चाहें तो हमारे चैनल पे जाके उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियोस पसंद आती हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो पहला है, मुझे देर हो रही है, तो इसको english में कहेंगे I am getting late. तो कभी भी आपको बोलना हो मुझे देर हो रही है इसको english में, तो आप कह सकते हैं I am getting late. Second है, मुझे कुछ काम है। ये यूजुअली हम बोलते हैं कि मुझे कुछ काम है, मुझे कुछ काम है, तो इसको हम english में क्या बोलेंगे, I have some work. Third है, तुम कहाँ हो, ये बहुत ही ईजी है, वेयर are you. Fourth है, क्या तुमने खाना खा लिया, तो इसको हम english में कह सकते हैं did you eat. इसको हम इस तरीके से भी कह सकते हैं have you had your lunch. देखिए, अगर कहा जाए कि क्या तुमने खाना खा लिया, क्या तुमने डिनर कर लिया, क्या तुमने लंच कर लिया, क्या तुमने ब्रेकफास्ट कर लिया, did you eat your lunch, did you eat your breakfast, did you eat your dinner, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। या फिर have you had your lunch, have you had your dinner, have you had your breakfast, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। फिफ्थ है, मुझे ये पसंद नहीं है, ये भी हम यूजुअली बहुत यूज़ करते हैं, तो इसको कहेंगे I don't like this. Sixth है, कृपया मेरे साथ आइए, please come with me. Seventh है, क्या तुम्हें कुछ चाहिए, इसको हम english में बोलेंगे do you need anything. Eighth one is, मुझे ये समझ में नहीं आया, I did not understand this. मुझे यहाँ अच्छा लगता है, इसको english में कहेंगे I feel good here. Tenth है, कल मिलते हैं, इसको हम बोलेंगे लेट्स मीट टुमारो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मैं एक और इसी तरीके की वीडियोस लेकर आऊँगी और आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम कुछ और sentences के बारे में जानेंगे कि इन्हें english में क्या बोलते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और सेकंड पार्ट भी आप चाहते हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching and have a good day.